अगर आपने हमारा चनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें वो बेल आइटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिल सके दोस्तों चंदरमा पर चंदरियान टू की सौप्ट लेंडिंग के जरिये भारत दुनिया के सामने अपनी तकनीकी सरिष्टता का परदशन करेगा अब तक अमेरिका रूस और चीन ऐसा कर पाएं इस किसम की लेंडिंगी सफलता के लिए वह जगह सबसे महत्पूने जहां अं के गड़ों जिनके नाम में सिंपेलियस एन और मेंजीना सी के बीच मोझूदा नो कीमी लंबे समतल मेदान को चुना है साथ सितंबर की सुबह से पहले यहां यान को उतारा जाना है वहीं एक वेकलपिक साइट भी तयार की गई है किसी भी तरह के प्रोग्राम में बदलाव की इस्तिती में ऐसे में आईए जानते हैं इन जगों से जुड़े महत्मून तथ्य और चंद्रियान दो के लिए चुनाव की वज़ों के बारे में चंद्रियान दो को चंद्रमा के दक्षिन धुरू पर 65 डिगरी से 90 डिगरी आक्षांस पर उतारा जाना है यहां यह जग का चुनाव अपने आप में बड़ी चुनो थी है इसके लिए दो कसोटियां बनाए गई है तक्निकी और वेग्यानी की और इसके आधारपल लेंडिंग के समय विक्रम वो प्रग्यान के लिए चंद्र सता पर उतारने के समय पेश आने वाली कुछ समस्यां क्या क्या हो सकती है उसके बारे में जानते हैं पहली समस्य है ढलान, विकरम को उतारने के लिए 15 डिग्री से कम ढलान वाले जगों को चुना जाएगा, ज्यादा ढलान उने पर विकरम को उतरते समय संतुलन बनाने में मुश्किल हो सकती है दोस्तो दूसरी समस्या होती है बॉल्डर से रिलेटेड विक्रम जहां उतरेगा वहाँ 0.5 मिटर से बड़े और 32 सेंटीमिटर से उचे बॉल्डर या यह कहें बड़े पत्थर नहीं होने चाहिए ऐसा हुआ तो नकेवल लेंडिंग के समय बादा बन सकते हैं बलकि संतुलन भी बिगार सकते हैं प्रग्यान को चंद्रमा की सता पर चलाने और और और्बिटर व प्रत्वी से इन दोनों को रेडियो संपर्क बनाने में बादा आ सकती है दोस्तो तीसरी समस्या आती है चाहिया की किसी बड़ी चटान पहाड या उची जगे के चाहिया में विक्रम को बचाना होगा क्योंकि सबसे ज़्याद से ज़्याद समय सूर्य की रोशनी मिल सके जिससे ये प्रोग्राम लंबे से लंबे समय तक चल सके जिसे कम से कम एक चंदर दिवसिया यू कहें 14 दिन तक चलाने का लक्षी रखा गया है दक्षे दुरू पर लेंडिंग की एक वज़े मिशन की लाई बढ़ाना भी था क्योंकि दुरू पर सुर्य का प्रकाश जादा समय तक रहता है